नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे पर्यावरण अध्ययन की, बात करेंगे एनसीईआरटी के पैटर्न पर। यह प्रैक्टिस पेपर दोस्तों, यह तीसरा प्रैक्टिस पेपर है। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, आपके एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सारे कंसेप्ट से तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को सेलेक्ट किया गया है जो आपके एग्जाम के लिए संभावित प्रश्न हो सकते हैं या रिपीटेड प्रश्न हो सकते हैं। तो चलिए इस प्रैक्टिस पेपर को शुरुआत करते हैं। प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु यहाँ पे कमेंट करेंगे और इसके पहले जो प्रैक्टिस पेपर है सभी सब्जेक्ट के प्रैक्टिस पेपर की आपकी लिंक बना दी गई है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, टीचर्स फैमिली है, आपका परिवार है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रथम प्रश्न प्रत्येक भाई बहन गृहिणी फीडबैक करेंगे। साथियों, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? गोंडवान, मोर, सुल्ताना बुलबुल या इनमें से कोई नहीं? सभी कमेंट करेंगे। तो मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है सभी लोग जानते हैं। गोंडवान जो है राजस्थान का राजकीय पक्षी है, मोर जो है राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है, राजकीय नहीं, कैसा है, राष्ट्रीय पक्षी है। और सुल्ताना जो बुलबुल है बिल्कुल हमारा सी ऑप्शन होगा। अब देखिए सुल्ताना बुलबुल जो है मैं बता देता हूँ क्यों सही है, क्योंकि सभी जो आपका देख रहे होंगे कि वह दूसरा ऑप्शन है, दूधराज सभी लोग सोच रहे होंगे, लेकिन दूधराज को ही एमपी में, मध्य प्रदेश में होम भाषा में सुल्ताना बुलबुल बोला जाता है। ये ध्यान दीजिएगा, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। एमपी के राज्य के पक्षी का नाम इंडियन पैराडाइज फ्लाईकेचर है, अंग्रेजी में कहा जाए तो, और हिंदी में दूधराज कहा जाता है, और इसे सामान्य तौर पर एमपी के लोग सुल्ताना बुलबुल के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी प्रश्न आ सकता है, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं, आप लोगों की स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित दिया गया है कि बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी कहाँ पर है? दिल्ली पर। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण कहाँ है? कोलकाता पर। भारतीय वन्यजीव संस्थान कहाँ है? कोयम्बटूर पर। राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ है? जोधपुर। तो चलिए सभी बताएंगे कौन सा यहाँ पे सुमेलित हो जाएगा। देखिए बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी जो है आपके नई दिल्ली पर नहीं है, यह कहाँ पर है? मुंबई शहर पर है। कहाँ पर है? बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी आपके मुंबई पर है, दिल्ली पर नहीं है। भारतीय वनस्पति आपका जो सर्वेक्षण दिया गया है कोलकाता जो बताया गया है ये बिल्कुल आपका सही दिया गया है, इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और तीसरे की बात करते हैं कि भारतीय वनस्पति वन्यजीव संस्थान जो है सभी को पता होगा कहाँ पर है, देहरादून की बात करेंगे। और राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान यह कहाँ पर है यह आपको बताना है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में कौन सा नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत नहीं है? जीवाश्म ईंधन, जल विद्युत, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा। देखिए, आप जानते हैं गैर नवीकरणीय संसाधनों के चार प्रमुख प्रकार हैं। कौन सा है? प्राकृतिक गैस, कोयला, परमाणु ऊर्जा, तेल। तेल, प्राकृतिक गैस और कोयले को सामूहिक रूप से जीवाश्म ईंधन भी कहा जाता है। लाखों वर्ष पूर्व मृत पौधे और जानवरों से पृथ्वी के भीतर जीवाश्म ईंधन का निर्माण हुआ था, इसलिए जीवाश्म ईंधन का नाम यहाँ पे सही हो जाएगा। तो नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत जो है आपका जीवाश्म ईंधन नहीं होगा, बाकी जल, पवन, सौर ऊर्जा हो जाएगा। फोर्थ प्रश्न दिया गया है, परितंत्र शब्द का गठन किसने किया था? हेकल ने, हैम्बोल्ट ने, टेंसले ने, ओडम ने किया था। चार बेहतरीन लाजवाब ऑप्शन है। प्रत्येक भाई बहन गृहिणी जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी कमेंट करेंगे। इस प्रैक्टिस पेपर पर तीस में से जो भी स्कोर हो फटाफट कमेंट कीजिएगा। तो परितंत्र शब्द का गठन किसने किया था? हम बात करेंगे, किसकी बात करें? टेंसले की बात कर रहे हैं। 1935 में ब्रिटिश पारिस्थितिकविद आर्थर टेंसले ने परिस्थितिकी तंत्र शब्द को नामित किया था और यह प्राणियों के समूह और उनके जैव घटकों के बीच स्थापित है, जिस वातावरण में वे रहते हैं। अंतःक्रिया तंत्र की बात करेंगे। पांचवा प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? बेंगलुरु, मैसूर, श्रीनगर, मासिनराम। तो सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात करेंगे, डी ऑप्शन की बात करेंगे। छठवां प्रश्न है, पर्यावरण के जैविक घटक सम्मिलित हैं, भूमि, वायु, पौधे, जल की बात करेंगे। कौन सा ऑप्शन सही होगा? देखिए, जैविक घटकों को किसी भी जीवित घटक के रूप में वर्णित किया जा सकता है जो किसी अन्य जीव को प्रभावित करता हो या पारिस्थितिकी तंत्र को आकार देता हो। इसमें दोनों जीव आपके शामिल हैं। अपने पारिस्थितिकी तंत्र के भीतर अन्य जीवों को उपयोग करते हैं और उनका भक्षण किया जाता है। अर्थात हम किसकी बात करेंगे? पौधे की बात करेंगे। अगला प्रश्न दिया गया साथियों, मिनी माता रोग का संबंध निम्न में से किससे है? सभी जानते हैं, प्रदूषण, एस ओ टू, एच जी या इनमें से कोई नहीं। तो सी ओ टू हो गया, एस ओ टू हो गया, एच जी प्रदूषण हो गया, तो कौन सा हो जाएगा? देखिए, मिनी माता जो रोग है जिसे हम चिस्सो मिनी, मिनी माता भी बोलते हैं या चिस्सो मिनी माता रोग के रूप में भी जाना जाता है, यह एक न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम है जो गंभीर पारा विषाक्तता के कारण होता है। लक्षणों में क्या होता है? गतिभंग, हाथों और पैरों में सुन्नता आती है, समान मांसपेशियों की कमजोरी, दृष्टि के क्षेत्र का संकुचित होना और सुनने व बोलने में परेशानी होती है, अर्थात एच जी प्रदूषण हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अप्रेक्षित शिक्षण सामग्री कौन सी होगी? देखिए, अप्रेक्षित और प्रेक्षित दोनों शब्द को समझ लीजिएगा। यहाँ पे अप्रेक्षित शिक्षण की बात कर रहे हैं, फिल्म स्ट्रिप, चार्ट, चित्र विस्तारक यंत्र या स्लाइड। तो देखिएगा, फिल्म स्ट्रिप, चित्र विस्तारक, स्लाइड, ये तीनों जो ऑप्शंस हैं किससे दिए गए हैं? अप्रेक्षित हो जाएगा, टेक्निकल संबंधित दिए गए हैं, ठीक है। लेकिन चार्ट जो यहाँ पे ये आपका क्या हो जाएगा? अप्रेक्षित पर आ जाएगा, ठीक है। फिल्म स्ट्रिप, चित्र, स्लाइड क्या हो जाएंगे? यह तो तीनों क्या हो जाएंगे? प्रेक्षित पर आ जाएंगे, ठीक है। समझ लीजिएगा, अप्रेक्षित प्रेक्षित काफ़ी सारा यहाँ पे भ्रमित हो जाता है। तो अप्रेक्षित यहाँ पे चार्ट हो जाएगा और प्रेक्षित कौन है हमारे? फिल्म स्ट्रिप, चित्र विस्तारक और स्लाइड हो जाएंगे, जो हम डायरेक्टली देखते हैं। अगला प्रश्न क्या दिए गए, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि पर्यावरण संरक्षण से संबंधित नहीं है? वनोन्मूलन, प्राकृतिक संसाधनों का संक्षरण, वृहद पौधारोपण या जलाशयों की सफाई। देखिए, संरक्षण, पौधारोपण, सफाई करना, ये तीनों गतिविधि जो है पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। लेकिन वनोन्मूलन जो दिया गया है यह पर्यावरण, ये ऐसी गतिविधि जो पर्यावरण संरक्षण से संबंधित हमारा पहला ऑप्शन नहीं होगा। अब बोलेंगे क्यों नहीं होगा? क्योंकि वनों की कटाई किसी चीज़ के लिए जगह बनाने के लिए पेड़ों का स्थायी क्या होता है? निष्कासन है। और इससे कृषि का चराई के लिए भूमि को साफ करना, ईंधन या निर्माण के लिए लकड़ी का उपयोग करना शामिल हो सकता है। और विश्व वन्य जीव निधि के अनुसार पृथ्वी की थर्टी प्रतिशत से अधिक भूमि पर वन है, आप जानते हैं। और सबसे ज़्यादा वन किस राज्य पर पाए जाते हैं, वह बात करेंगे मध्य प्रदेश की। पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित शिक्षण विधि कौन सी है? भूमिका निर्वाह, व्याख्यान, वर्णन, विचार गोष्ठी। प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु कमेंट कीजिएगा। तो पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक चर्चा से संबंधित जो शिक्षण विधि कहलाती है वह कहलाती है व्याख्यान विधि। अगला प्रश्न है साथियों, इलेवेंथ नंबर प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है। सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित प्रश्न आपका है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई का मुख्य उद्देश्य क्या है? विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना, विद्यालय में उपस्थित के समय बालक की रुचि का मूल्यांकन करना, विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के ज्ञान एवं बोध का मूल्यांकन करना, यह बात कर रहे हैं विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के कौशलों का मूल्यांकन करना। तो आप जानते हैं, समझते हैं, ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि सतत और व्यापक मूल्यांकन जो होता है सीसी का मुख्य उद्देश्य है विद्यालय में उपस्थित के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, आई ई ई पी का पूर्ण रूप क्या है? International environment education project, international environmental education programme, Indian evangelical education project या इंडियन एनवायरमेंटल एक्सजा प्रोग्राम। सभी कमेंट कीजिएगा। तो आई ई पी, ये ध्यान दीजिएगा, आई ई ई पी ये जो है साथियों, आई ई पी जो है इसका जो पूर्ण रूप है इंटरनेशनल एनवायरमेंटल एजुकेशन प्रोजेक्ट हो जाएगा। अर्थात यूनेस्को और यूएनईपी ने 1975 टू पंचानवे के बीच अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम का नेतृत्व किया, जिसने पर्यावरण के प्रति जागरूकता लाने के लिए शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए दृष्टिकोण स्थापित किया। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए निम्नलिखित में से किस आकलन सूचक का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है। अवलोकन करना, चर्चा करना, प्रयोग करना या उपचारात्मक शिक्षण करने की बात कर रहे हैं। देखिए साथियों, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए निम्नलिखित में से जिस आकलन सूचक का प्रयोग नहीं करना चाहिए वह है उपचारात्मक शिक्षण। बाकी आपका चर्चा करना, अवलोकन करना, प्रयोग करना कर सकते हैं, लेकिन पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए उपचारात्मक आकलन सूचक का प्रयोग या उपचारात्मक शिक्षण करना नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण की नहीं है? कि अच्छा शिक्षण किया आधारित होता है, क्रिया आधारित होता है, या अच्छा शिक्षण लोकतांत्रिक होता है, अच्छा शिक्षण मूल आधारित नहीं होता है, अच्छा शिक्षण व्यवस्थित निश्चित उद्देश्य मुक्त होना है। देखिए अच्छे शिक्षण जो होता है, अच्छा शिक्षण मूल आधारित नहीं होता, ये गलत दिया गया है, क्योंकि अच्छा शिक्षण मूल आधारित होता है। तो निगेटिव से निगेटिव मिल गया तो क्या हो गई, नकारात्मक ही होगा। जब नकारात्मक नकारात्मक मिलते हैं तो विस्फोट हो जाता है, ठीक है। तो विस्फोट नहीं होने देना, सी ऑप्शन करिए और अपना अपना नंबर कंफर्म कीजिए और फीडबैक करिए। निम्नलिखित में से कौन सा जो है विकल्प पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु में सम्मिलित नहीं है? वन संरक्षण, राजनीति संरक्षण, जल संरक्षण, मृदा संरक्षण। देखिए आपने पढ़ा होगा वनों से, जल से, मृदा से, लेकिन राजनीति जो संरक्षण है यह पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु में सम्मिलित नहीं है, इसलिए हमारा जो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। हवा में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन या नाइट्रोजन की बात करेंगे। देखिए हवा में सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है लगभग 78% की बात करेंगे वह आपका नाइट्रोजन है। और इसके बाद दूसरी जो सबसे बड़ी गैस है ऑक्सीजन है, लगभग 21% के आसपास। इसके बाद तीसरी आपकी कार्बन डाइऑक्साइड आती है। ठीक है, तो वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस लगभग 78%, दूसरी सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन 21%, इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड लगभग 0.03% होती है। अगला प्रश्न क्या दिया गया स्क्रीन पर दिया गया है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। बेहतरीन प्रश्न, लाजवाब प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है कि भारत में बाल अपराध को प्रतिबंधित करने के लिए बाल श्रम निषेध एवं विनिमय अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया? बाल अपराध या निषेध एवं विनिमय या बाल श्रम निषेध एवं विनिमय अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? 1936, 1948, 1985, 2012। सभी कमेंट करेंगे। प्रत्येक शिक्षक बंधु भाई बहन जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी नीचे कमेंट करेंगे, अपना स्कोर बताएंगे। तो भारत में बाल अपराध को प्रतिबंधित करने के लिए बाल श्रम निषेध एवं विनिमय अधिनियम जो है किस वर्ष में पारित हुआ? 1986 में पारित हुआ था। लेकिन यहाँ पे लगभग 85 दिया गया, तो यह भी आपका सही माना जाएगा। ठीक है, अनुच्छेद 23 में खतरनाक उद्योगों में बच्चों के रोजगार के रोजगार को प्रतिबंधित किया गया। भारत सरकार ने बाल श्रम को समाप्त करने हेतु 1986 में बाल श्रम निषेध और अधिनियम नियम या नियमन अधिनियम पारित किया। अगला प्रश्न है, ग्रीष्म ऋतु का मुख्य वस्त्र क्या है? सूती, रेशमी, पॉलिएस्टर, रेयान। देखिए सभी लोग जानते हैं ग्रीष्म ऋतु का जो मुख्य वस्त्र होता है वह क्या कहलाता है? सूती कहलाता है, क्योंकि सफ़ेद कपड़े ऊष्मीय विकिरण के बुरे अवशोषक होते हैं, बैड एब्जॉर्बेंट होते हैं। वे ऊष्मीय विकिरण को क्या करते हैं? परावर्तित कर देते हैं और बहुत कम भाग ही अवशोषित करते हैं, जिससे अधिक गर्मी नहीं लगती है। ग्रीष्म ऋतु के लिए सर्वोत्तम वस्त्र सूती होता है। और ठंडी में आप कलर में जो होते ब्लैक, अगर ब्लैक कलर ठंड में लेते हैं तो क्या कहते हैं, वह जो ब्लैक कपड़ा होता है कलर का, वह ऊष्मीय विकिरण का सबसे अच्छा अवशोषक होता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा आपने शायद इस क्लास में कुकर वाला पढ़ा भी होगा, मेरे को अभी नाम याद नहीं आ रहा है, वो उस क्या बोला जाता है, बॉक्स के अंदर कांच के एक बनाया जाता है, सूर्य की किरणें पड़ती हैं, वो किरणें फिर पेटी के एक लकड़ी का बनाया जाता है, ऐसे कुछ अभी नाम याद नहीं आ रहा, आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। मध्य प्रदेश के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? खनन, बेकरी, मुर्गी पालन, कृषि की बात करेंगे। तो मध्य प्रदेश के लोगों का जो मुख्य व्यवसाय है वह सभी लोग जानते हैं कृषि है। कृषि प्रधान देश है और कृषि प्रधान अपना राज्य भी है, जो भारत का दिल कहे जाने वाला राज्य कहलाता है।
अगला प्रश्न है, नशीली दवाओं की लत को नियंत्रित करने हेतु आमतौर पर प्रयुक्त की जाने वाली औषधि का नाम क्या है? फोलिक अम्ल है, कोकीन है, एस्कोबिन अम्ल है या पैथोडीन है? सभी कमेंट करें। अब देखिए ऐसे में क्या होता है, जो हम ज़्यादातर नाम सुनते हैं समझते हैं वही ऑप्शन करते हैं। अब कोकीन आपने सुना भी होगा, काफ़ी सारे जब भी कोकीन का नाम आता है सुशांत सिंह राजपूत हमारे महानायक जो हैं उनका नाम आ जाता है। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति अवश्य दे, उनके परिवार को खुश रखे। तो नशीली दवाओं की लत को नियंत्रित करने हेतु आमतौर पर प्रयुक्त की जाने वाली औषधि का जो नाम है वह कहलाता है पैथोडीन। क्या हो जाएगा? पैथोडीन होगा। कोकीन को छोड़कर लगभग ये आपके सारी हैं, तीनों हो जाएंगे, लेकिन पैथोडीन सबसे ज़्यादा होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा है हंड्रेड प्रतिशत खुले में शौच मुक्त पहला ओडीएफ राज्य बना? आंध्र प्रदेश, असम, केरल, तमिलनाडु। सभी कमेंट करेंगे। देखिए दोस्तों, ऐसा जो राज्य है हंड्रेड प्रतिशत खुले में शौच में मुक्त में पहला ओडीएफ जो राज्य बना है वह और कोई नहीं, हम बात करेंगे केरल राज्य की बात करेंगे। जी हाँ साथियों, C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। मध्य प्रदेश के राज्यसभा सांसदों की कुल संख्या कितनी है? दस है, छब्बीस है, उनतीस है, ग्यारह है। नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट कीजिएगा। राज्यसभा लोकसभा दोनों की सीटें, सदस्यों की संख्या आपको मालूम होनी चाहिए। तो मध्य प्रदेश के राज्यसभा सांसदों की कुल संख्या जो है आपकी ग्यारह है। ठीक है, कितना हो जाएगा? ग्यारह हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में जो है राज्यसभा सांसदों की संख्या इकतीस है। राज्यसभा में टोटल 245 सदस्य होते हैं, जिनमें 12 सदस्य भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नामांकित होते हैं। इन्हें नमित सदस्य भी कहा जाता है। अन्य सदस्यों का चुनाव होता है। और सबसे ज़्यादा सदस्य उत्तर प्रदेश राज्य के हैं, जिनकी संख्या इकतीस है। और ये उनको 12 सदस्य नमो, मनोनीत करते हैं जिन्होंने सामाजिक कार्य बेहतरीन अच्छे तरीके से किया है। ठीक है, तो ये उनको जो है मनोनीत या कर देते हैं। किसकी बात करेंगे? राष्ट्रपति महोदय की बात करेंगे। वर्तमान राष्ट्रपति कौन है, वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है, वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है, वर्तमान शिक्षा मंत्री कौन है और मंत्री, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, जीके है, जनरल नॉलेज है, आपको आना चाहिए। साथियों, नायलॉन का आविष्कार किसने किया? मेलविन केल्विन ने, वालेस कयार्स ने, रोबिन हिल ने, पीटर गिरोल ने किया। सभी कमेंट कीजिएगा। मेरे प्यारे प्यारे की भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एग्जाम फतेह की तैयारी चल रही है, दिन रात मेहनत कर रहे हैं आपकी प्रिपरेशन में बेहतर को लाने के लिए, सिलेक्शन पाने के लिए। एक एक क्वेश्चन को चूज करते हैं जो आपके लिए संभावित प्रश्न हो सके, सिलेक्शन वाले प्रश्न हो सके। तो नायलॉन का जो आविष्कार है किसने किया? वालेस कयार्स ने किया था।
नायलॉन का आविष्कार डॉक्टर वालेस कैश ने सन उन्नीस सौ सैंतीस में अमेरिका में किया था। अगला प्रश्न है, अवसादी चक्र में किसका प्रवाह होता है? जल का होता है, खनिजों का होता है, वायु का होता है या ऊर्जा का होता है? और तो अवसादी चक्र में किसका प्रवाह होता है, सभी मित्र कमेंट करेंगे। हम किसकी बात कर रहे हैं? तो अवसादी चक्र में जो है साथियों आपके खनिजों का प्रवाह होता है। तो B option is the right answer, correct answer हो जाएगा। भारत में प्रथम यात्री रेलगाड़ी की शुरुआत कब हुई? 1920, 56, तिरपन, 1960 में हुई थी। तो भारत में प्रथम रेलगाड़ी की शुरुआत जो है या भारत में प्रथम यात्री रेलगाड़ी की शुरुआत कब हुई थी? काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है, डीप जी के प्रश्न है, अठारह सौ तिरपन में हुई थी। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारह सौ तिरपन में सोलह सोलह अप्रैल को इंडिया में अर्थात भारत में पहली यात्री रेल पैसेंजर ट्रेन मुंबई से ठाणे के बीच चली थी। अगला प्रश्न है जो कि आप लोगों की स्क्रीन पर है, प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु कमेंट करेंगे। 25 प्रश्न साथियों हम कंप्लीट कर चुके हैं और 5 प्रश्न और करेंगे, इस प्रैक्टिस पेपर को कंप्लीट करेंगे। साथियों बहुत ही लाजवाब प्रश्न है, गुलाबी क्रांति संबंधित है, मधुमक्खी उत्पादन से, झींगा उत्पादन से, मुर्गी उत्पादन से, पुष्प उत्पादन से। देखिए क्रांति जो है गुलाबी हो गई, ठीक है, मत्स्य क्रांति हो गई, सफ़ेद क्रांति हो गई, ठीक है, ये सारे जो है उत्पादन या क्रांति से एक प्रश्न जरूर आ जाता है। और अभी तक हमने जितने दिखा mptet में पिछले पेपर में, ये सारे एक या लगभग एक दूसरे पेपर पर पूछा ही गया है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये गुलाबी क्रांति आपका जो संबंधित हो जाएगा। I hope आप कमेंट कर चुके होंगे। बात करेंगे झींगा उत्पादन से संबंधित है। भारत में अगर ये भी प्रश्न आ सकता है कि भारत में गुलाबी क्रांति के जनक कौन है, तो दुर्गेश पटेल को माना जाता है। अगला प्रश्न है, बिश्नोई संप्रदाय स्थापित किया गया था बी आर अंबेडकर के द्वारा, भजन लाल के द्वारा, गुरु जाम्भेश्वर के द्वारा या जोधपुर के राग के द्वारा। प्रत्येक भाई बहन कमेंट करेंगे, प्रत्येक शिक्षक बंधु कमेंट कीजिएगा। बिश्नोई संप्रदाय स्थापित किया गया। देखिए पाँच से दस सेकंड हम आपको समय देते हैं कमेंट करने के लिए, सोचने के लिए, जैसे एग्जाम में होता है, ठीक है। बहुत सारे कमेंट आते हैं सर बहुत धीमा क्लास होता है, ऐसा नहीं, इतना भी धीमा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जब तक पढ़ाई क्वेश्चन ऑप्शन समझ में नहीं आएंगे तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। न्यूज़पेपर की तरह नहीं पढ़ना है, पढ़ना अपने माइंड में स्टोर हो जाए, वो बातें हमारे कानों में चुभ जाए। जब कानों में चुभेगी तभी कान क्या बोलेगा, आओ बिल्कुल आओ बैठ जाओ। जब वो बैठ जाएगा तो माइंड स्टोर कर लेगा और ये सारे जो क्वेश्चन आपके एग्जाम पर फिर क्या है सारा फिर ये अंदर से बोलेगा इसका ये सही है, इस ऑप्शन का ये सही है, ठीक है। तो माइंड में आराम से पढ़ें क्वेश्चन को। और इस प्रश्न का जवाब भी आ चुका है कि बिश्नोई संप्रदाय जो स्थापित किया गया था गुरु जम्बेश्वर के द्वारा स्थापित किया गया था।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है संक्रामक है? मधुमेह, हृदयघात, उच्च रक्तचाप या डिप्थीरिया की बात करेंगे। तो ऐसा रोग जो संक्रामक रोग हो, सभी कमेंट करेंगे। देखिए जो डिप्थीरिया रोग है यह संक्रामक रोग की कैटेगरी पर आता है। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण जो है एचआईवी से प्रत्यक्ष संबंधित है? जी हाँ, ऐसा परीक्षण जो है एचआईवी से जो है प्रत्यक्ष संबंधित हो। Widal, MP, SR, ELISA, चार बेहतरीन लाजवाब ऑप्शंस दिए गए हैं। तो हम बात कर रहे हैं एचआईवी। ऐसा परीक्षण जो एचआईवी से प्रत्यक्ष संबंधित रखता है और कोई नहीं, आपका एलिसा हो जाएगा। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। और इस प्रैक्टिस पेपर का आपका तीसवां प्रश्न है। साथियों, भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम कब आरंभ किया? 1985 में, 74 में, 55 में या 1990 में किया गया? सभी कमेंट कीजिएगा। तो भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम जो है कब आरंभ किया गया था? सभी जानते हैं उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था, अर्थात यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो साथियों, भारत में विश्व स्वास्थ्य संगठन वैश्विक पोलियो उन्मूलन प्रयास के परिणामस्वरूप उन्नीस सौ पंचानवे में पल्स पोलियो टीकाकरण पीपीआई कार्यक्रम आरंभ किया। देखिए, अगर यह आ जाए कि पीपीआई कार्यक्रम आरंभ कब किया गया तो पीपीआई को ही पल्स पोलियो टीकाकरण बोलते हैं। और इस कार्यक्रम के तहत पाँच वर्ष से कम आयु के सभी बच्चों को पोलियो को समाप्त होने तक हर वर्ष दिसंबर और जनवरी माह में ओरल पोलियो टीके यानी ओपो ओपीवी के दो खुराकें दी जाएंगी। तो ये रहे पर्यावरण प्रैक्टिस पेपर के 30 महत्वपूर्ण लाजवाब प्रश्न। 30 में से जो भी आपका फीडबैक नीचे कमेंट अवश्य करें, अपना प्रैक्टिस पेपर पे स्कोर अवश्य बताएं तो आपकी तैयारी बेहतर हो सके, सिलेक्शन पक्का हो सके। हम आपके साथ विजय जायसवाल मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आसपास साफ सफाई बनाए रखें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान दें, स्टडी भी फोकस करें और अपने लाइफ में पर्यावरण की बात कर रहे हैं तो एक पेड़ अवश्य लगाएं, क्योंकि आने वाली पीढ़ी को ऑक्सीजन ज़्यादा हो और कार्बन डाइऑक्साइड कम हो सके। धन्यवाद सभी।